नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सबका आर्टिकल नंबर 181 में। मैं Himanshu Yadav Rise Smart YouTube channel में आप सबका बेहद तहे दिल से स्वागत करता हूं। बात करेंगे कि मान लीजिएगा स्पीकर को हटाने का प्रस्ताव सदन में है, तब क्या होगा और सदन को कौन चलाएगा। रिक्त वाला कल पढ़ लिया था, अनुपस्थित वाला भी कल पढ़ लिया था, तो अब अगर उसको हटाने का ही प्रस्ताव सदन में है तब कौन चलाएगा। आइएगा डिस्कस करते हैं। जब अध्यक्ष या उपाध्यक्ष को पद से हटाने का कोई संकल्प विचाराधीन है तब उसका पीठासीन अधिकारी ना होना। वैसे तो पीठासीन अधिकारी वही होता है, सदन को वही चलाता है, लेकिन उसको ही हटाने का प्रस्ताव है तो वो कुर्सी में नहीं बैठता है, वो सब सारे विधायकों के साथ ही बैठेगा और कोई दूसरा व्यक्ति यानी कि उपाध्यक्ष महोदय जो उस सदन के होंगे वो इस प्रक्रिया को संचालित करेंगे। इस दौरान वो अपने पक्ष में मतदान भी कर सकता है, पहले मतदान करेगा क्योंकि उसे क्यों हटाना है, तो बाद में की कोई जरूरत नहीं, पहले भी मतदान कर सकता है। आइएगा देखते हैं क्या कह रहा है इस बारे में। विधानसभा की किसी बैठक में जब अध्यक्ष को उसके पद से हटाने का कोई संकल्प विचाराधीन है तब अध्यक्ष या जब उपाध्यक्ष को उसके पद से हटाने का कोई संकल्प विचाराधीन है तब उपाध्यक्ष उपस्थित रहने पर भी, सदन में मौजूद होने पर भी वो पीठासीन अधिकारी नहीं होगा, वो सदन को नहीं चलाएगा। और अनुच्छेद 180 के खंड 2 के उपबंध ऐसे प्रत्येक बैठक के संबंध में वैसे ही लागू होंगी जैसे वह उस बैठक के संबंध में लागू होते हैं। 180 में भी आपने पढ़ा कि स्पीकर चलाएगा, स्पीकर नहीं होगा तो डिप्टी स्पीकर, डिप्टी स्पीकर नहीं होगा तो वहां एक पैनल होगा, पैनल के सदस्य उस सदन को चलाएंगे, तो वही पैनल वाले लोग इसको क्या करेंगे, चलाएंगे। जिससे यथास्थिति अध्यक्ष या उपाध्यक्ष अनुपस्थित हैं, मतलब वही क्रम, अध्यक्ष नहीं तो उपाध्यक्ष नहीं तो पैनल के सदस्य उसको चलाएंगे। आगे बात करते हैं, थोड़ी सी और लिखी गई, जब अध्यक्ष को उसके पद से हटाने का कोई संकल्प विचार विधानसभा में विचाराधीन है तब उसके विधानसभा में बोलने और उसकी कार्यवाही में अन्यथा भाग लेने को अधिकार होगा। वह सदन की कार्यवाही में भाग लेगा, चर्चा में रहेगा, वोटिंग भी करेगा, सारे काम करेगा। बस जब उसके हटाने वाले प्रस्ताव पर डिस्कशन हो रहा होगा तो वो कुर्सी में नहीं बैठेगा, नीचे रहेगा, सामान्य सभी विधायकों की तरह रहेगा और हर बात पर सामान्य विधायक की तरह ही वह अपने पद का निर्वहन करेगा। वह अनुच्छेद 189 में किसी बात के होते हुए भी ऐसे संकल्प पर या ऐसी कार्यवाही के दौरान किसी अन्य विषय पर प्रथमता ही मत देने का हकदार होगा, किंतु मत बराबर होने की दशा में मत देने का हकदार नहीं होगा। होता क्या है कि स्पीकर पहला मत नहीं करता, आखिरी मत करता है। इस आर्टिकल में कहा गया कि स्पीकर जो है वो आखिरी मत करेगा, लास्ट वोटिंग करता है। अगर दोनों बराबर बराबर हैं तो दो पक्ष बराबर बराबर में हो गए तब।
लेकिन जब उसको हटाने का ही प्रस्ताव है तो उसमें वो बाद में बराबर वाले में वोट करने का सिस्टम नहीं है, वो पहले ही अपना जिधर चाहे उधर मत दे सकता है, बाद वाला कोई सिस्टम होने वाला नहीं है। तो इतनी सी बात थी, बहुत ही नॉर्मल सी बात थी कि भाई जब आपको हटाने का प्रस्ताव है तो आप सदन की कार्यवाही का अध्यक्ष रूप में संचालन नहीं करेंगे, बल्कि उस सदन के सहभागी के रूप में कार्य करेंगे। सांसद हैं, विधायक हैं, तो उसी तरह से अपने अपने जगहों पर रहेंगे। लोकसभा में है तो लोकसभा में, राज्यसभा में तो राज्यसभा में, और अगर आप विधानसभा के हैं तो विधानसभा में, विधान परिषद के हैं तो विधान परिषद के। बट आज हम जो बात कर रहे थे स्पेशली, वो बात 181 में हम कर रहे थे केवल अध्यक्ष और उपाध्यक्ष की। तो ठीक है, मुझे दीजिएगा आज्ञा। जय हिंद, जय भारत। लाइक जरूर करें।